हेलो प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। स्वागत है आपका एक बार फिर से उत्तर प्रदेश राशि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के पत्रकारिता की कक्षाओं में। मीडिया की दुनिया, ख्वाबों की दुनिया, हकीकत की दुनिया। मैं आपके साथ सिर्फ एक असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में नहीं, दोस्त के रूप में, सहयोगी के रूप में, साथी के रूप में और एक लर्निंग प्रोसेस में सहयोगी के रूप में, क्योंकि सिर्फ टीचर सीख खाता ही नहीं है, उसका काम सिर्फ सिखाना ही नहीं होता, वो सीखता भी है। मेरे प्यारे प्यारे विद्यार्थियों, आप युवा हो, आप में जोश है, तरह तरह की नॉलेज है, तो जैसा कि आप जानते ही हो टीम वर्क का काम है। तो इस टीम वर्क में आपके सपनों की उड़ान और हौसलों से पूरे होते अरमान के लिए एक मजबूत आधार देते हुए एक अच्छे दोस्त के रूप में, एक अच्छी शिक्षिका बनने के प्रयास के रूप में आपके साथ आपकी दोस्त और आपकी assistant professor doctor Sadhana Srivastava का आपको तहे दिल से नमस्कार है, आपका welcome है आज की कक्षाओं में और बहुत बहुत प्यार। आज की जो टॉपिक है, जैसे कि मैंने पिछली कक्षाओं में बताया, आपके पास स्टडी मटेरियल चला जाता है, वेरी गुड। आपने संभावनाएं भी देख ली, बहुत अच्छा। आपने COURSE का भी सिलेक्शन कर लिया कि आप मीडिया में कौन सा COURSE कर रहे हैं, लेकिन आपके जो दिल में डर है उसको मैं कुछ पंक्तियों के माध्यम से कहना चाहूँगी कि घर से निकले तो है आँखों में सपने लिए, पल पल टूटे हौसला, रास्ता कांटों से भरा। तो मीडिया की जो लाइन है, जब हम घर से निकलते हैं आंखों में सपने लेके निकलते हैं, जज्बे निकलते हैं, लेकिन आसपास भ्रष्टाचार दिखता है, आसपास चुनौतियाँ दिखती हैं। आपके हौसलों को तोड़ने के लिए बहुत सारे नकारात्मक विचार और नकारात्मक लोग आसपास दिखते हैं, तो उनको कैसे तोड़ें? कभी-कभी पत्रकारिता सच और निष्पक्षता की लड़ाई होती है। मीडिया की दुनिया में एक सच्चा इंसान खुद को अकेला महसूस करता है, उसे ऐसा लगता है कि मैं तो लगा हुआ हूँ, लेकिन मुझे रोकने के लिए पूरी दुनिया एक साथ खड़ी हो गई है। मैं तो करना चाहता हूँ, लेकिन मैं कैसे करूँ? बहुत सारे तनाव हैं, बहुत सारे चैलेंजेस हैं, और उन चैलेंजेस से आपको कैसे उभरना है और कैसे बच के निकलना है और कैसे एक पहाड़ी नदी से, ऊंचे पहाड़ से गिरते गिरते पत्थरों को भी चीरते हुए पानी की धार से अपना रास्ता बनाना है, उसके लिए मैं आपको आज इस लेक्चर में कुछ टिप्स दूंगी।
और दूंगी कुछ छोटा सा होमवर्क, साथ में एक दूंगी बोनस टिप्स। तो जिन लोगों के मन में डर है, हौसला है, उनके मन में अकेलापन है, तो प्यारे विद्यार्थियों, मैं ये जो भी मैं स्वरचित सुना रही हूँ, मेरी अपनी रचनाएं हैं, मेरे अपने भाव हैं, ये मैंने अपने शब्दों से पिरोया है, ये मेरे अपने अनुभव हैं। लेकिन इस भीड़ में अपने 16 सालों के पिछले पत्रकारिता जगत के अनुभव में, 15-16 साल में, और वैसे अगर मैं कहूँ तो मैं तो बचपन से लिख रही हूँ। क्लास एट्थ से मैंने लिखना शुरू कर दिया था, उन्नीस सौ पंचानवे से चंपक बालहंस, और उन्नीस सौ अंठानवे में आकाशवाणी वाराणसी से मैं कहानियाँ देने लगी थी। तो पत्रकारिता का सफ़र तो काफ़ी पुराना है, लेखन तो मेरे रगों में बसता है, और शायद मैं एक पत्रकार बाद में हूँ, एक अध्यापिका बाद में हूँ, एक लेखिका पहले हूँ। अगर मुझे आप एक लेखिका के रूप में जानेंगे तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी। और उसी जज्बे के साथ मैं अपने अनुभव के आधार पे आपसे कहना चाहती हूँ कि जिनका हौसला टूटता है, जिनका मन दुखता है, जिनको रास्ता नहीं मिलता है, उनके लिए चंद पंक्तियों के साथ मैं आज के व्याख्यान की शुरुआत करना चाहूँगी, जिसका आज का विषय और टॉपिक है पत्रकारिता जगत की चुनौतियाँ और फ्यूचर, भविष्य, challenges and future of journalism and mass communication. Covid nineteen में नंदन जैसी, जो बहुत एक अच्छी साहित्यिक पत्रिका मानी जाती थी, कादम्बिनी जैसी पत्रिकाएं बंद होने लगी हैं, बहुत सारी जगह छटनी हो रही है, बहुत सारे लोगों को हटाया जा रहा है, बहुत सारे जगह संकट आ रहे हैं, प्रिंट मीडिया चुनौतियों को झेल रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चुनौतियों को झेल रहा है, बहुत सारे बुराइयों को भी झेल रहा है, लेकिन शोषित होते हुए भी शोषण के विरुद्ध अगर कोई आवाज़ उठाता है तो हम मीडिया कर्मी ही। तो उनके लिए उनके हौसलों को सलाम, उनके जज्बे को सलाम, और एक थैंक्स तो मीडिया को बनता है कि जितनी भी बुराइयां हों, वो बुराई अगर हमें पता भी चलती है तो कैसे पता चलती है दोस्तों? मीडिया के ज़रिए ही। कोई हमें फ़ोन करके नहीं बताता, क्योंकि जब हम फैक्ट्स पे जाते हैं तो मीडिया से ही पता चलता है। लेकिन यही मीडिया कभी येलो जर्नलिज्म का शिकार हो जाता है, तो कभी फेक न्यूज़ के चक्करों में उलझ जाता है, कभी पेड न्यूज़ से बदनाम हो जाता है, तो कभी अपनी सिक्योरिटी और सुरक्षा के अभाव में एक पत्रकार जीवन जीते जीते सच की खोज करते करते अकेला और तन्हा हो जाता है। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो पहली क्लास में एक जोश और उत्साह के साथ आते हैं, और इतने सालों के सफ़र में जब मैं कभी-कभी उनसे बात करती हूँ तो बहुत चंद विद्यार्थी ऐसे हैं जो कि सफल हो पाते हैं। और सबसे ज़्यादा खुशी मुझे उन विद्यार्थियों की होती है, और इसमें मैं स्पेशली नाम लेना चाहूँगा, मेरे एक विद्यापीठ के विद्यार्थी थे कौशल जी, जिन्होंने कल ही मुझे फ़ोन किया और बताया कि मैडम मैंने एक अपना मोबाइल ऐप शुरू किया है, जिसके ज़रिए मैं लोगों को, आप अमेज़ान या अलग-अलग जगह से या कोई भी घरेलू सामान खरीदते हैं, मैं उस ऐप के ज़रिए करता हूँ। तो ऐसे बहुत सारे विद्यार्थी सुदीप्ता हैं जिन्होंने अपना यूट्यूब चैनल खोला और आपको किताबों के बारे में बताती हैं। बहुत सारे देव हैं जिनका ब्लॉग चलता है, देवपंथी। हमारे यहाँ के भी बहुत सारे आशुतोष हैं जो कि दिल्ली में जॉब कर रहे हैं, बहुत सारे मेघना हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका मैं नाम लूँगी तो एक लंबी श्रृंखला बनेगी कि जिन्होंने इतना होने के बाद भी अनुराग हैं, बहुत सारे नाम, मतलब नाम कम पड़ जाएंगे और शायद आपके पास समय भी कम पड़ जाएगा कि मुझे खुशी होती है, चंद ही सही पर कुछ ऐसे हीरे हैं मेरी भी झोली में जिन्होंने बरकत की है, जिन्होंने इन बुराइयों के बीच में हौसलों का दिया जलाया है। और उनके हौसलों को देखते हुए और अपने संकटों के बीच में मैंने जो गाना लिखा था वो आप सबको मैं डेडिकेट करते हुए अपनी बात की आज शुरू करूंगी कि क्या-क्या चुनौतियां हैं, कैसे कैसे हम इन बुराइयों के साथ में भी अपने हौसलों को बिना तोड़े कैसे आगे बढ़ सकते हैं, कैसे मीडिया में अपना सफल मुकाम बना सकते हैं, कैसे जीवन में सफल हो सकते हैं। क्योंकि मेरा मकसद सिर्फ आपको सफल पत्रकार बनाना नहीं है दोस्तों। ये भ्रम है कि मीडिया पत्रकार बनाती है, ये भ्रम है कि मीडिया की अपॉर्चुनिटी सिर्फ मीडिया में है, और शायद मीडिया के साथ सबसे बड़ा संकट भी यही है कि लोग मीडिया को सही तरह से समझ ही नहीं पाए हैं। संचार कौशल, संवाद कौशल, लिखने और बोलने की कला, प्रेजेंटेशन स्किल्स और भाषा की दक्षता जैसे गहनों से सजा मीडिया का COURSE हमें बहुत सारी संभावनाएं देता है। लेकिन दिक्कत ये है कि हम सिर्फ ग्लैमर चाहते हैं, हम सिर्फ चकाचौंध चाहते हैं और अकेलेपन में खो जाते हैं। तो उन अकेलेपने विद्यार्थियों के लिए, अगर आपके मन में कभी अकेलेपन की भावना आती है तो उसके लिए कुछ पंक्तियों के साथ मैं बात को आगे बढ़ाती हूँ कि अकेला है तो क्या तेरा रहनुमा खुदा, सबकी पूरी हो ख्वाहिशें ज़रूरी तो नहीं। अकेला है तो क्या तेरा रहनुमा खुदा, सबकी पूरी हो ख्वाहिशें ज़रूरी तो नहीं। मंजिल ना मिले तो क्या तेरे सामने पड़ा है रास्ता, थोड़ा हौसलों को बढ़ा, थोड़ा गीतों को गुनगुना, राही चलता चला चले जा। तो दोस्तों, इसके साथ मैं ये बताना चाह रही हूँ आपसे कि जो पत्रकारिता जगत की चुनौतियाँ हैं वो आपके भ्रम की वजह से हैं। निश्चय ही भ्रष्टाचार भी है, आपके जितने डर हैं सही है, मीडिया में छटनी भी हो रही है, मीडिया में चुनौतियाँ भी हो रही हैं, लेकिन जब कभी हम सच का आईना देखेंगे तो हम भी उतने गुनाहगार हैं जितने कि उस आईने पे पत्थर मारने वाले। मीडिया को दोष देते हैं, बहुत सारे लोग देते हैं। कल ही किसी ने मुझसे मजाक मजाक में कहा, मीडिया प्रजातंत्र का चौथा खंबा है, लेकिन वो दलदल में फंस गया है, जर्जर हो चुका है, दीमक लग चुकी है। तो दोस्तों, शायद ये बात सच भी है, लेकिन इसकी सबसे बड़ी कमी, और जब हम चुनौतियों की बात करते हैं तो वो आती है आपका अपना व्यवहार। आप कहेंगे कि लो, हम ही आर्थिक संकट भी झेल रहे हैं, हम ही चुनौती भी झेल रहे हैं, हम ही मानसिक तनाव भी झेल रहे हैं, और हम पे राजनीतिक दबाव भी हैं, हम पे प्रेशर पार्टीज़ के दबाव भी हैं, दबाव समूहों के भी हैं, और हम ही को आप कह रहे हैं कि हम देखते हैं। लेकिन विद्यार्थियों, हाँ, ये अगर आपने अपने विद्यार्थी जीवन से कुछ करने का जज्बा बना लिया है तो गणेश शंकर विद्यार्थी हों या उदंड मार्तंड के संस्थापक पंडित जुगल किशोर मिश्र, आप किसी भी बड़े से बड़े पत्रकार या साहित्यकार का नाम लीजिए तो मेरी ये खुद की एक लिखी हुई टैगलाइन है जो मैंने अपने एक नाटक में यूज़ की थी कि हर महान साहित्यकार का जन्म संघर्षों से होता है। तो हर पत्रकार भी अपने जीवन में संघर्ष झेलता है, लेकिन अगर आपके अंदर क्षमता है, आपके अंदर हुनर है, अगर आपको चंद पत्रकारों का नाम जानते हैं तो कहीं ना कहीं निश्चय ही उनमें वो बात है कि आप उन्हें याद रखते हैं। शर्मा जी आके लिंक के आधार पे आपको नौकरी तो दिला देंगे, लेकिन वर्मा जी के आते ही आप टैलेंट कम होने की वजह से चले जाएंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आप बनिए बहरा मेढक। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, दुनिया में क्या हो रहा है, देश में क्या हो रहा है, कौन सा न्यूज़पेपर बंद हो रहा है, सब भूल जाइए। सबसे पहले अपने हथियारों को मजबूत करिए। मेरी एक कहानी थी वह रास्ता, मेरे ब्लॉग पे भी पड़ी हुई है, आप कभी उस पर पढ़ सकते हैं। मैं कि जब संकट आता है, जब आप युद्ध में जाते हैं और बिना कवच के जाएंगे तो निश्चय ही मरेंगे। आप कर्ण बन के अपने कवच का दान कर देंगे, फिर आपको पता होगा कि क्या होगा। तो आपको पहले वो सारे हथियार लेने होंगे। आपको जो तनाव है, जो दबाव है, वो मैं ज़्यादा उन पर जिक्र ना करते हुए संक्षेप में बताऊंगी क्या दबाव है। आर्थिक दबाव है, तो आर्थिक कब मजबूत होगा? जब आपको अच्छा बोलना आएगा, अच्छा लिखना आएगा, आपके साथ चीज़ें होंगी। तो आपको पहले उन दबावों को समझना है। और सबसे बड़ी चीज़ मैं अगर आपको बताऊं, लेखन मेरे जीवन का सबसे बेस्ट फ्रेंड है। एक वीडियो मैंने अपने पर्सनल यूट्यूब चैनल पर डाला था, मीडिया पत्रकार के दस अच्छे मित्र। तो वो दस अच्छे कौन-कौन से मित्र हैं उनको देखिए, और मैं इसमें भी बताऊंगी, आज भी बताऊंगी कि क्या-क्या अच्छे मित्र हैं, कैसे आप उन चुनौतियों को निपट सकते हैं और कहाँ पे आ रही है असली दिक्कत। क्यों मीडिया का COURSE करने के बाद भी मीडिया संस्थान बंद हो रहे हैं, चैलेंजेस आ रहे हैं, चुनौतियाँ आ रही हैं, क्यों मीडिया पे आरोप लग रहे हैं। तो ये मैं सब बताऊंगी आपको आज की क्लास में, दूंगी बोनस टिप्स भी, लेकिन आप सुनिए इसके लिए पूरा लेक्चर अंत तक, क्योंकि आपके साथ सबसे बड़ी जो कमी आ रही है, जो आपकी हार का और असफलता की वजह बन रही है, वो है धैर्य की कमी। बरसात सबको चाहिए, अपने बगीचे में फूल सबको चाहिए, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि उस फूलों के पहले गर्मी का मौसम भी आता है। पतझड़ के बिना पेड़ों पे फूल ना लगेंगे और गर्मी के बिना आकाश में बादल ना बनेंगे तो बारिश कैसे होगी। सबसे पहले आपने चुनौतियां समझ ली, सब कुछ समझ ली, लेकिन उन चुनौतियों को मैं आज बात नहीं कर रही हूँ, क्योंकि चुनौतियों के ये आपका होमवर्क है। मीडिया जगत में क्या-क्या चुनौतियां आपने फेस की है, किन चीज़ों की वजह से आपको लग रहा है कि जो एक सशक्त मीडिया थी, जो एक मजबूत खंभा थी, जो प्रजातंत्र का चौथा स्तंभ कहला रही, जो प्रजातंत्र का चौथा स्तंभ है, वो क्यों खोखला हो रहा है। आप कमेंट बॉक्स में उन पॉइंट्स को लिखिए।
आप करप्शन कहेंगे या भाई भतीजावाद कहेंगे, आप आर्थिक चुनौतियां कहेंगे, सब सही है, मैं किसी बात से इनकार नहीं करती हूँ, 200% सही है। लेकिन एक नाम संदीप माहेश्वरी बहुत सारे लोग जानते होंगे। इसी मीडिया जगत में गए, मॉडल बनने की कोशिश की, असफल हुए, सफल हुए। फोटो पत्रकारिता से उन्होंने कैसे अपना करियर बनाया, इमेज बाजार डॉट कॉम कैसे खोला और फिर उन्होंने कैसे उस वेबसाइट के जरिए उस असफलता सफलता को करते करते एक बड़े मोटिवेशनल स्पीकर बने। आज की डेट में हर युवा की जुबान पे संदीप माहेश्वरी जी का नाम है। अगर आप जानते हैं बहुत अच्छी बात, अगर आप नहीं जानते और आप अगर उत्साह की कमी देख रहे हैं तो मैं संदीप मिश्रा जी की बात करूंगी कि आप उन पर जाइए और उनको देखिए। मैं जिक्र करूंगी हमारे विश्वविद्यालय के डॉक्टर अतुल मिश्रा जी, उनके कई सारे उनके भी लेक्चर हैं, कई सारे और भी मोटिवेशनल लेक्चर। सबसे पहले अपने दिमाग में जो कचरा आ रहा है कि दुनिया में करप्शन है, भ्रष्टाचार है, कुछ नहीं होगा, ऐसे विचारों को निकाल दीजिए। क्योंकि अगर आप मीडिया के विद्यार्थी और आपने डे वन से ये सोच लिया कि कुछ नहीं होगा, नंदन कादम्बनी बंद हो गई, पत्रकार हार रहे, तो आप कहाँ से नौकरी पाएंगे? आपने अपना दरवाज़ा तो पहले ही बंद कर दिया, आपने अपना रास्ता पहले ही बंद कर दिया। बहुत उत्साह के साथ मैं बताऊंगी कि कोरोना काल में आप सब ने देखा कि हमारा व्हाट्सएप ग्रुप काउंसलिंग क्लासेस से ज़्यादा रन किया है। हमारे कोरोना दौरान जब सारी क्लासेस बंद थी, UPRTO के स्टूडेंट्स की क्लासेस लगातार चल रही थी, क्योंकि हम शिक्षकों को भी संपर्क में रहने की आदत थी, आप स्टूडेंट्स के पास किताबें भी थी और आपके पास व्यक्तिगत काउंसलिंग नंबर्स भी थे, और आपको ऐसा कोई अंतर नहीं महसूस हुआ जो कि कन्वेंशनल यूनिवर्सिटी के विद्यार्थियों को हुआ कि हम टीचर के संपर्क में नहीं आ रहे, तो हमने उन चीज़ों को अच्छे से झेला। तो कहीं ना कहीं आपको ऑनलाइन का महत्व भी समझ में आया आया ना। आज के समय में वही टिक रहा है। अगर मैंने कुछ जो चार साल पाँच साल पुराने विद्यार्थियों ने अपना यूट्यूब वीडियो बनाया था, यूट्यूब चैनल बनाया था, कई ऐसे हैं, एस्ट्रोगुरु ने भी एक वो बनाया, मेरे संपर्क किया, हुए इलाहाबाद के ही विद्यार्थी रहे हैं, सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे थे, उनका एस्ट्रोगुरु चैनल है। बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जो रन कर रहे हैं, अच्छा रन कर रहे हैं, कम समय में रन कर रहे हैं। और लेकिन एक बात है कि आपको सबसे पहले अपनी रुचि, अभिरुचि और क्षमता को जानना होगा। बहुत उज्जवल भविष्य है, किसमें संकट नहीं आ रहा है। हर प्रोफॉर्मा में कोरोना काल में अगर आप कहें मीडिया बंद हो रहा है तो भाई आप कौन सा ऐसा बिजनेस बता देंगे जो कि बढ़ रहा है। सब जगह संकट है, सब जगह चुनौतियां हैं, लेकिन आपको उसी में रास्ता बनाना है। अगर चाणक्य के सामने तो बहुत बड़ी चुनौती थी। चाणक्य से दोस्तों मुझे एक बहुत अच्छी कहानी याद आई जो मेरे साथ घटित हुई थी। मैं उस विश्वविद्यालय का नाम नहीं लूँगी, उस विद्यार्थी का नाम नहीं लूँगी। किसी अच्छे राज्य विश्वविद्यालय में मैंने किसी शहर के जॉब ज्वाइन की थी, मेरी पहली क्लास थी, और कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे डराने और कंफ्यूज करने के उद्देश्य से एक सवाल पूछा कि मैडम, और मैं उस राजनीतिक दल का भी नाम नहीं लूँगी जिसके वो कार्यकर्ता थे, क्योंकि किसी भी पक्ष की बात नहीं, मैं बात यहाँ पे मीडिया की चुनौतियों की कर रही हूँ, इसलिए मैं सीधी सीधी बात को रखते गई। तो उस विद्यार्थी ने मुझसे पूछा कि मैडम आजकल उनकी सरकार है, आप इनके खिलाफ लिख के दिखाइए तो मैं जानूं। मीडिया तो बिक चुकी है। ऐसे ऐसे उसने कई अपशब्द बोले और उसने मुझे जोश दिलाने की कोशिश की। पहला हथियार धैर्य। मैंने धैर्य से उसकी बातों को सुना और फिर मैंने उसको कहा, अच्छा मैं आपके बात का जवाब इसी क्लास में दूंगी, लेकिन लास्ट में दूंगी। फिर थोड़ी देर बाद मैंने और विद्यार्थियों का इंट्रोडक्शन लिया, परिचय लिया, बातचीत की और फिर पूछा कि दोस्तों चाणक्य को कितने लोग जानते हैं। उस विद्यार्थी का सवाल वहीं का वहीं है। मैंने दूसरा सवाल क्लास पे दागा, दोस्तों चाणक्य को कितने लोग जानते हैं। बहुत सारे विद्यार्थी जो तैयारी कर रहे थे, क्योंकि पत्रकारिता की खास बात क्या है कि पत्रकारिता आपको एक विज़न देता है। अगर आप चाहेंगे कि मैं सिर्फ पत्रकार बन जाऊंगा तो आप कभी सफल नहीं होंगे। अगर आप पत्रकारिता के साथ गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करेंगे, सिविल सर्विसेज की तैयारी करेंगे, अन्य क्षेत्रों में भी अवसर आजमाएंगे और उत्साह के साथ सारे हथियारों के साथ फील्ड में उतरेंगे तो निश्चय ही अपनी विजय को प्राप्त करेंगे। लेकिन अगर आप डे वन से सोचेंगे कि मैं कैमरे के आगे आ जाऊं, मुझे नेम फेम मिल जाए, तो दोस्तों थोड़ा मुश्किल है। नामुमकिन तो नहीं है, क्योंकि मुझे नामुमकिन शब्द तो मेरे लाइफ में है ही नहीं। कोशिशें करो, कोशिशें ही कामयाब होती हैं। मेरी ज़िंदगी का फेवरेट लाइन है, मेरी फेवरेट कोटेशन है, मैंने एक नाटक में उसको भी प्ले किया था, लिखा था, रेडियो में बजा था, जो कि ज़िंदगी में काश कभी नहीं होना चाहिए और मेरी ज़िंदगी में कोई काश नहीं है। मैं अपने जीवन से पर्याप्त संतुष्ट और खुश हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले वो खुशी और तलाशने के लिए आपको अपने करियर की संभावनाओं को देखना होगा। अगर आप अभी से पत्रकारिता और मीडिया की चुनौतियों को देखने लगे तो फिर आप कैसे भविष्य बनाएंगे। तो सवाल को दरकिनार करते करते मैंने कहा चाणक्य का नाम कितने लोगों ने सुना है, जो तैयारी कर रहे थे उन्होंने बताया। मैंने कहा चाणक्य ने किसका निर्माण किया था, सबने कहा चंद्रगुप्त का निर्माण किया था। वेरी गुड। चंद्रगुप्त का शासन किसके बाद आया था, सबने कहा था घनानंद के बाद आया। वेरी गुड। चंद्रगुप्त के बाद भी कोई और शासन आया होगा। तो अब मैंने उस विद्यार्थी के सवाल का जवाब दिया कि सत्ता का गर्व तो कभी नहीं होना चाहिए, सत्ता क्या बड़े-बड़े साम्राज्य भी पलटे हैं। और मीडिया पे आरोप ना लगाओ दोस्तों, मीडिया को ये ना कहो कि मीडिया बिक गई है। मीडिया में आज भी ऐसे ईमानदार लोग हैं, उनकी ईमानदारी पे लांछन ना लगाओ। चांद में धब्बे भी होते हैं, कुछ वैसे ही कुछ चंद्र पत्रकार बिके होंगे। उनके बारे में भी ऐसे शब्दों का प्रयोग करने से मैं पीछे हट रही हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके पीछे की एक कहानी है। तो बात यहाँ पे है कि व्यक्ति जो है वो दोषी होता है, संस्था या संस्थान दोषी नहीं होते हैं। आप किसी एक प्रोफेशन पे ब्लेम नहीं लगा सकते हैं कि मीडिया खराब हो गई है। निश्चय है मीडिया में समाचारों का चलन खराब आ रहा है। क्यों खराब आ रहा है? क्योंकि हमने उन तरीके की खबरों को तवज्जो दी है, हम उनकी टीआरपी बढ़ा रहे हैं। चैनल्स, न्यूज़ चैनल्स भी टीवी सीरियल की ओर जा रहे हैं, न्यूज़ एंकर भी तलाश रहे हैं। क्या हमने कभी उन पत्रकारों के संकट को सोचा है? आज की डेट में कोविड नाइन्टीन के दौरान कितने पत्रकारों ने जान से हाथ धोए हैं आगरा में, बनारस में मेरे खुद बहुत सम्माननीय सर थे, दैनिक जागरण में मेरे घर के पास रहते थे, कोरोना से उनकी भी डेथ हुई। बहुत सारे लोग गए, लेकिन उनके परिवार के ऊपर कौन सा ऐसा संकट आ रहा है, कौन एक संस्था बन के आ रही है। तो मीडिया के साथ सबसे बड़ी चुनौती है एक संगठन की।
और ये चुनौती अंदर से भी है, बाहर से भी है। एक अनस्ट्रक्चर्ड संरचना है। और जब से 2005 से मैं इस फील्ड में जुड़ी हूँ, मेरी एक आवाज़ है कि मीडिया जैसे विषय के विस्तार की ज़रूरत है। आज भी मैं उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के मंच से कहती हूँ, मीडिया को एक स्ट्रक्चर संस्था की ज़रूरत है, एक ऐसी विज्ञापन की ज़रूरत है। इसीलिए मैंने कॉन्फ्रेंस ग्रुप बनाया, इसीलिए मैंने प्रेस क्लब ऑफ UPRTO बनाया, इसीलिए मैं व्हाट्सअप पे सक्रिय हूँ, इसीलिए मैं सोशल मीडिया पे सक्रिय हूँ, क्योंकि इसको सिर्फ एक चीज़ बचा सकती है, वो है संवाद। अभी कुछ दिनों पहले मेरे 15 साल पुराने मित्र का एक फ़ोन आया, उन्होंने एक वेबसाइट लॉन्च की और उनको कुछ नए इंटर्नशिप वाले रिपोर्टर्स, पत्रकारों की ज़रूरत थी। उन्होंने मुझसे संपर्क किया और कहा कि मैडम कुछ विद्यार्थियों को बताइए। और बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि बहुत कम लोग थे मेरे संपर्क में। फिर खैर जो संपर्क में थे उनको बताया, जो नहीं थे उनको नहीं बताया, या कई चीज़ें ऐसी हुई। अच्छे बुरे अनुभव गुजरते रहते हैं। मेरा सिर्फ यहाँ पे इतना कहना है कि पहले हम खुद तो मजबूत हों। घर को छोड़ देंगे अगर आपके घर की छत टपक रही है, मीडिया अगर बर्बाद हो रही है और हमने मीडिया पे ब्लेम लगाना शुरू किया, हम अच्छे पत्रकार तो बने। हम सिर्फ कैमरे के आगे आना चाहते हैं। हमने कितनी अच्छी किताबें लिखी हैं, हमने कितने अच्छे रिसर्च PAPER लिखे हैं, हमने कितने अच्छे लेक्चर्स लिए हैं, हमने कितना पढ़ा है। और प्यारे विद्यार्थियों, आपने कितने पेज पर डे में टाइपिंग की है? हिंदी टाइपिंग आती है आपको? बहुतों को आती होगी, थैंक यू. जिनको आती है उनके लिए बेस्ट विशेष, और जिनको नहीं आती है वो हिंदी इंग्लिश टाइपिंग सीख लें। भाषा की चुनौती बहुत बड़ी चुनौती है। आप कहते हैं हमें नौकरी नहीं मिल रही है और आप भाषा के विशेषज्ञ नहीं हैं। How many newspaper published in English and how many newspaper published in Hindi. तो हमें उन भाषाओं की चुनौतियों को समझना है, हमें अपने आत्मबल को समझना है, हमें अपनी रचनात्मकता को समझना है, हमें अपनी सृजनात्मकता को बढ़ाना है। और सबसे बड़ा अभाव आ रहा है पत्रकारिता जगत में विचारों और समाचारों का। ओ, आप कहेंगे ट्वेंटी फोर टू सेवन के इतने सारे न्यूज़ चैनल चल रहे हैं और आप कह रही हैं कि विचारों का अभाव आ रहा है। जी हाँ, आप मेरी बात से सहमत होंगे। अगर आपके विचार अच्छे हैं, अन्ना हजारे का सामाजिक मूवमेंट, सोशल मीडिया क्यों आया? सोशल मीडिया के साथ एक शब्द आया वेब Journalism. किसी दिन अगर आप डिमांड कर, बच्चों आप मांगो तो, आप बोलो तो कि आप क्या पढ़ना चाहते हो। आपके क्या फ़ोन आते हैं मेरे पास, मैडम नेट कैसे निकलेगा। कल यूजीसी नेट का PAPER था, बहुत खुशी हुई, कई विद्यार्थियों से ने संपर्क किया और मुझे बताते हुए हर्ष हो रहा कि UPRTO के भी एक विद्यार्थी जिनका कुछ समय पहले निकला था नेट, और अभी कल भी कुछ विद्यार्थी दे के आए हैं, अन्य जगह के विद्यार्थियों का भी संपर्क रहा। लेकिन सब बच्चों का ये सवाल होता है कि मैडम नेट कैसे निकलेगा, लेकिन किसी विद्यार्थी का ये सवाल नहीं होता कि मैडम हमें इस PAPER में प्रॉब्लम हो रही है, पर्टिकुलर इस विषय में प्रॉब्लम हो रही है, इस टॉपिक पे हमें प्रॉब्लम हो रही है, हम उसको बताएँ। तो कहीं ना कहीं आपके पढ़ने में बहुत बड़ी कमी है और इस कोविड नाइन्टीन के बाद भी वो लोग सफल होंगे जो कि सकारात्मक हैं, जो लोग सृजनात्मक हैं, जिनके अंदर कार्य करने की क्षमता है। और चार स्किल, अगर आपके पास दोस्तों इस वक्त डायरी पेन है तो आप नोट करिए उसको, communication skill, राइटिंग स्किल्स, ठीक, लिसनिंग स्किल्स, आप कितना अच्छा भी बोल लें, कितना अच्छा भी लिख लें, अगर आपको सुनना नहीं आता है तो फिर सॉरी टू से आपको भी कोई नहीं सुनेगा, क्योंकि दुनिया एक गिफ्ट टेक पे है। Mass Communication शब्द ही बना है कम्युनिकेशन से। तो अग जो मैं आने वाली क्लासेस में विषय पे आऊँगी सीधे, आज भी विषय की ही बात चल रही है, लेकिन मैं बहुत प्रैक्टिकल लड़की रही हूँ। जितना मैंने संस्थानों में पढ़ाया उतना ही मैंने इंडस्ट्री में काम किया, लखनऊ दूरदर्शन हो, फील्ड हो, मैगजीन हो, किताबों हो। और मीडिया जगत की सबसे बड़ी चुनौती है कि मीडिया शिक्षक फील्ड में नहीं उतरते हैं और जो फील्ड में है वो शिक्षा जगत में नहीं आते हैं, और जब आते हैं तो मीडिया की फील्ड और शिक्षा के जो पाठ्यक्रम बने हुए हैं उनमें एक समरूपता नहीं है। फील्ड में जब हम उतरते हैं किताबों को पढ़ के, तो आप, मेरा पिछला लेक्चर था रेडियो Journalism पे, आपने सुना होगा, नहीं सुना होगा तो यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, आप देख लीजिएगा इसी चैनल पे, कि रेडियो समाचार छोटे होने चाहिए। अरे भाई शब्द कैसे होते हैं, एक घटना घट गई है उस पर तुमने कितने समाचार बनाए हैं। कुछ विद्यार्थियों ने मुझे फीडबैक दिया, वो बधाई के पात्र हैं, उन्होंने मुझे लिख के दिखाई रेडियो टॉक क्या होती है, उन्होंने मुझे रेडियो फीचर बताया क्या होता है, उन्होंने मुझसे गानों की डिमांड की। और मतलब ठीक है, हम हैं डॉक्टर सतीश जायसवाल सर, दोनों शिक्षक हैं, दिन, दिन रात लगे रहते हैं आप विद्यार्थियों के संपर्क में, हम लोग पूरा विश्वविद्यालय लगा रहता है, हमारे साथ जो भी टीम है कैमरामैन की या ऑफिस की सारी टीम लगी रहती है, ट्वेंटी फोर टू सेवन हम लोग अवेलेबल रहते हैं, सी यू जी भी रहता है। आप तो कई बार रात के ग्यारह बारह बजे भी फ़ोन कर देते हैं, जगते रहते तो जवाब दिया जाता, नहीं तो सुबह दिया जाता है। तो भैया आप लोग भी तो थोड़ा जागरूक हो, आप लोग भी तो पढ़ो। तो रीडिंग स्किल, आप अगर आपको आज का होमवर्क मैंने एक पहला दिया था और दूसरा होमवर्क मैं दे रही हूँ, आप इस लॉकडाउन में अपने कितनी किताबें पढ़ी उनके नाम नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिए, और नहीं पढ़ी कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, रिलैक्स, क्योंकि अभी तक आपके आसपास ऐसा वातावरण ही नहीं था। जो यूपी एक आपको पता होगा, जो भी विद्यार्थी मुझसे संपर्क में है व्यक्तिगत रूप से, जिनके फीडबैक आते रहते हैं, एक मैंने व्हाट्सएप का ग्रुप बनाया हुआ है प्रेस क्लब ऑफ UPRTU, उसमें कुछ विद्यार्थी ऐसे जिनको थोड़ी सी भी सफलता मिलती है वो लेफ्ट मार जाते हैं। तो भैया आप सोचो, यही तो देश की हालत है। अगर और कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो दूसरों को पकड़ के खींच के ले जाते हैं। हमारे उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के ही इससे पढ़े हुए पीएचडी धारक हों या कई लोग बहुत अच्छे अच्छे रोजगारों की जगह पे हैं और बहुत सारे स्ट्रगल भी कर रहे हैं, बहुत सारे संघर्ष भी कर रहे हैं। तो हमें एकजुट होना होगा। जब हम एकजुट होंगे तब हम कहीं जाके इस चुनौतियों का सामना कर पाएंगे। कई बार ऐसा होता है कि कई संवाद का मैं संवाद कर रही हूँ, आपके कई लोगों के जवाब आ रहे हैं, कई के नहीं आ रहे हैं, कई लोग मुझे पर्सनल व्हाट्सएप पे जवाब मांग रहे हैं। तो बच्चों ग्रुप पे डिस्कशन, ग्रुप डिस्कशन होता है। तो पत्रकारिता जगत की भी सेम यही कमी है कि जी न्यूज़ अलग हो गया, आज तक अलग हो गया, रिपब्लिक भारत अलग हो गया, रिपब्लिक भारत ने इसको कह दिया, सॉरी मैं किसी चैनल का नाम नहीं लूँगी, ए और बी की बात करती हूँ कि ए चैनल ने बी के आरोप लगाए और बी चैनल ने सी पे आरोप लगाए, तो हम आपस में बट गए। एक चैनल पे हमला होता है, दूसरे चैनल वाले उस पर टिप्पणी करते हैं, नहीं भी करते हैं। तो दोस्तों मेरा ये कहना है, आप खुद तो मजबूत बनो। आपके लिए जो सबसे ज़रूरत के स्किल्स हैं, मैंने पिछले जो लेक्चर था रिपोर्टिंग एंड एडिटिंग में क्या क्या स्किल्स, उन ज़रूरतों को तो दिखाओ। आपको लिखना तो आना चाहिए, आपको बोलना तो आना चाहिए। और अगर आपको लिखना आ रहा है, आपको बोलना आ रहा है, आप सिविल सर्विसेज की तैयारी करिए। किसने रोका है आपको? राजनीति की आपको समझ है, समाज के आप विशेषज्ञ हो, आपको आंसर लिखना आ रहा है, आप अच्छे अच्छे नॉवेल्स लिखिए, आप अच्छे अच्छे आर्टिकल्स लिखिए, आप अपनी वेबसाइट बनाइए। तो बच्चों अगर आप खुद सोचो कि अगर आपके अंदर जज्बा है, ठीक है, आपने दो बनाए, चार बनाए, दस बनाए, पचास बनाए, नहीं होता है। एडिसन ने दस हज़ार बनाए थे बल्ब, आपको भी पता होगा। उनके मैं खैर आपको यहाँ पे आज मोटिवेशनल लेक्चर नहीं दे रही हूँ, मैं सिर्फ पत्रकारिता और मीडिया के अपने विषय पे ही जुड़ी रहूँगी, विषय से बिल्कुल भी नहीं भटकूंगी, क्योंकि मेरी ये बहुत बड़ी कमी है। जब आपका फील्ड बड़ा हो जाता है तो आप सब्जेक्ट से भटकने लगते हैं। सेम मेरे साथ भी है। आपको पैसों की चिंता है कि हमें पैसे नहीं मिल रहे हैं, लेकिन आप खुद ये बताओ, कई बार मेरे सामने चुनौती आ जाती है कि जब कोई मुझे कहता है कि रिकमेंड करो किसी बच्चे को, तो मुझे वो बच्चे नहीं मिलते हैं। कई बार संस्थानों के अंदर चुनौती आ जाती है क्योंकि जो इंटर्नशिप में बच्चे जाते हैं वो उतने टैलेंटेड नहीं होते हैं, या कई बार बच्चों के साथ ये चुनौती कि उनको इंटर्नशिप का मौका नहीं मिलता है, निश्चय नहीं मिलता है। लेकिन आप उस एक चंद्रगुप्त की मुझे तलाश है, तो चाणक्य चंद्रगुप्त जब बनाएगा तो आप साम्राज्य भी बना सकते हो। तो मेरा सिर्फ इतना कहना है, अपनी क्षमताओं को पहचानो, अपने विस्तार को पहचानो, और जो मैंने आपसे बार-बार कहे, इस कोरोना काल में आपको अपनी writing skills, listening skills, reading habits और सबसे most important technical skills. Technical skills में कैमरा हो सकता है, टेक्निकल स्किल में वेब लॉन्च करना हो सकता है, अपनी वेबसाइट बनाना हो सकता है, कई सारी टेक्निकल स्किल्स होती हैं, ऐप्स हो सकते हैं। तो आप लोग आत्मनिर्भर भारत की बात तो अब आ रही है दोस्तों, प्राथ-, नई प्राथमिक शिक्षा नीति जो भी चेंजेस आ रहे हैं, जो शिक्षा नीति 2020 में चेंजेस आए हैं वो सब अब आ रहे हैं, लेकिन हमारा पत्रकारिता जगत तो शुरू से आत्मनिर्भर रहा है। शुरू से कितने आज़ादी के समय से जब मिशन की बात चलती थी, जब देश अंग्रेजों का गुलाम था, तब भी हमारा मीडिया जो है वो आत्मनिर्भर था, था कि नहीं था? तभी तो एक मिशन के रूप में चला। खींचो न कमानों से न तलवार निकालो, जब तोप मुकाबिल हो तो एक अखबार निकालो। उस जज्बे के शुरू साथ हुई पत्रकारिता, मिशन के साथ शुरू हुई पत्रकारिता आज फेक न्यूज़ का दबाव झेल रही है, आज पेड न्यूज़ का दबाव झेल रही है। क्यों? क्योंकि आपको अपनी क्षमता पे भरोसा नहीं है। आपकी कलम अगर बिक जाएगी तो मीडिया बदनाम होगी। मीडिया आज भी पाक साफ है, मीडिया का दामन आज भी पाक साफ है, लेकिन आपका जो हौसला टूट रहा है, जो मीडिया कर्मियों का हौसला टूट रहा है, समस्या वहाँ से उठती है। ज़रूरत एकजुटता की है, ज़रूरत एक साथ की है। अपने स्किल्स को बढ़ाइए, कम्युनिकेशन स्किल्स को बढ़ाइए। चलिए आप कुछ नहीं करते, इंग्लिश में कितनी देर बात करते हैं?
बताइए, कमेंट बॉक्स में वो टाइम स्पेंड करिए कि how many students speak in fluent. अगर आप फ्लुएंट नहीं है कोई बात नहीं, पर आपने COURSE ज्वाइन कर लिया और आप भाषागत के रूप में दक्ष नहीं है, आपको भाषागत दक्षता नहीं है, तो बताइए कौन संस्थान आपको नौकरी, नौकरी देगा? कैसे आप कम्युनिकेट करेंगे? आपको सेल्समैन की एक नौकरी बहुत छोटी लगती है, लेकिन वो सेल्समैन आपसे अच्छा संचारक होता है क्योंकि वो लगातार पब्लिक से डीलिंग कर लेता है। तो हमारे जो भी कोर्सेज हैं पत्रकारिता के, वो हमें बोलना, लिखना और पढ़ना सिखाते हैं, एक सफल इंसान बनाना सिखाते हैं। दोस्तों, फुनसू बांगड़ू को सब जानते हैं, थोड़ा सा मैं फिल्मों में चली जाती, देखती हूँ, पसंद है मुझे फिल्में, क्या करूँ, मेरे पीएचडी का स्पेशलाइजेशन भी COURSE वर्क का फिल्म इंडस्ट्री पे था, बचपन से पसंद है फिल्में देखने का शौक है, इसलिए पत्रकारिता को चुना। लेखक हूँ, सपने हैं कि कहानियों पे फिल्में बनेंगी, बने ना बने, शौक और अरमान तो चलते रहते हैं। तो दोस्तों, थ्री इडियट सबको पसंद है, लेकिन उसको फॉलो कितने लोग करते हैं? आप अपनी क्षमता को पहचानो, अपनी रुचि को पहचानो और लगातार किसी डायरी में लिख के पाँच साल तक आप उस पर वर्कआउट करो। कोई भी चुनौती आए आप उस पर लगे रहो। कैसे नहीं बनोगे आप सफल पत्रकार? कैसे नहीं पाओगे आप नौकरी? ऑफिस जॉब है, पीआरओ की जॉब है, एडवर्टाइजिंग एजेंसी में जॉब है, कॉपीराइटिंग की जॉब है, आप दस लोग मिलके अपना काम शुरू कर सकते हैं। लेकिन दिक्कत कहाँ पे है? जो एक कहानी आपने बहुत बचपन में सुनी होगी, बहुत फेमस है, मॉरल स्टडी की कहानी है कि एक बच्चा था, एक मेढक था, वो कुएं में गिर गया, वो निकला तो सबने कहा तुम कैसे नहीं निकले, सब कह रहे थे तुम मत आओ मत आओ। फिर दूसरा छोटे बच्चे ने, दोस्त ने जाके उसको बचाया, तो उसने कहा मुझे सुनना नहीं आता था। तो आप सुनो मत, आपके आसपास के माहौल में जो नकारात्मकता उससे मत सुनो, आप अपने दिल की आवाज़ सुनो। आप अपने, मैं हमेशा, मैंने पिछले लेक्चर में भी ये बात बोली थी कि follow your heart, money will follow you. और मनी नहीं भी आएगी तो success will follow you, peace will follow you. Please calm, cool and compose. कोई बात नहीं, आपको कुछ नहीं आता है, आप सीख लेंगे, आप सब सीख लेंगे, पर सीखने का जज्बा तो दीजिए। जिस छोटे बच्चे का जन्म होता है उसको क्या आता है? कुछ नहीं आता है। आप मीडिया में आपको बहुत कुछ आता है, आपने अपना लक्ष्य चुना है, अपनी चीज़ें बनाई हैं, आप सिर्फ मनोवैज्ञानिक चुनौतियों से। मेरी पहली क्लास जब पत्रकारिता की थी, शायद मैं बोल भी चुकी हूँ कई जगह, क्योंकि मैं हर जगह बोलती हूँ कि journalism is the game of psychology. आपको अगर अपने ऑडियंस की साइकोलॉजी पता है, आपको अपने एडिटर की साइकोलॉजी पता है, फिल्में कौन सी हिट होती है जो ऑडियंस को पसंद है, न्यूज़ कौन सी चलती है, टीआरपी किसी मिलती है जो जनता को पसंद है। लेकिन सबसे पहले स्वयं को जानो, नो अबाउट योर सेल्फ। जब आप अपने आप को जानेंगे तब आप दुनिया को जान पाएंगे, तब आप सफल हो पाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। अब बोनस टिप्स ये है कि पत्रकार बनो ना बनो भैया, सफल इंसान जरूर बनो, सक्सेसफुल इंसान बनो, सुखी इंसान बनो। और आपकी नज़र में सफलता क्या है, आपकी नज़र में सच्चा सुख क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में डालिए। और जितने भी मैंने होमवर्क दिए हैं उनको करिए, क्योंकि हो सकता है आने वाले टाइम में मैं कोई क्वेस्ट चलाऊं और जो सबसे अच्छा विद्यार्थी हो शायद वो कुछ प्राइज़ भी पा जाए।
और हो सकता है वो आपको मेरे साथ यहाँ स्टूडियो में भी मिल जाए, उसको हम स्टूडियो में बुलाएं, उसको हम सम्मानित करें। बहुत सारे ख्वाब हैं, बहुत सारे अनुमान हैं विद्यार्थियों के साथ, लेकिन कमेंट्स तो करो, फीडबैक तो दो। हम आपके साथ बने रहेंगे। उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय टंडन मुक्त विश्वविद्यालय आपके साथ खड़ा रहेगा, मैं Dr.Sadhana Srivastava आपके साथ खड़ी रहेंगी, पत्रकारिता विभाग आपके साथ खड़ा है, विश्वविद्यालय आपके साथ खड़ा है। एक बार अपने हौसलों को उड़ान तो दो, अपने परों को जान तो दो। तब तक के लिए नमस्कार।